हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट आज हम देखेंगे a minus b के whole square आइडेंटिटी को कैसे प्रूव किया जाता है। ये जो आइडेंटिटी है ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से लिया गया है। तो चलिए देखते हैं इसमें हमें कैसे प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले लिखा हुआ है proof of a minus b whole square is equal to a square minus two a b plus b square. इस फार्मूले को हमें प्रूव करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे राइट करेंगे। देखो ये जो है a minus b whole square, इसको हम ऐसे राइट कर सकते हैं, a minus b into a minus b, into मतलब मल्टीप्लाई करना है, यानी कि a minus b को मल्टीप्लाई कराएंगे a minus b के साथ, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि देखो इसको आप सबसे पहले इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो, फिर इसको इसके साथ कर दो। तो जैसे मैं यहाँ पे राइट करूंगा a into a, a into a, ठीक है, फिर यहाँ पर प्लस साइन आ जाएगा। पर आप ध्यान से देखो इसका साइन प्लस है और इसका साइन माइनस है, तो जब प्लस इंटू माइनस मल्टीप्लाई होगा तो आपके पास आ जाएगा माइनस ए इंटू बी, क्या हो जाएगा ए इंटू बी, ठीक है। अब इतना हो गया। तो अब हम इसका नंबर आएगा बी का और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कराएंगे, तो ये माइनस साइन है ये प्लस साइन है, तो क्या होगा माइनस ए इंटू बी। फिर ये वाला नंबर को हम इसके साथ मल्टीप्लाई कराएंगे, तो यहाँ माइनस है और यहाँ माइनस है, तो minus into minus plus b into b, ठीक है। तो ये इसका मल्टीप्लीकेशन होगा। अब अगर इतना आपने कर लिया तो a into a a square हो जाएगा, minus a into b a b हो जाएगा, minus a into b a b हो जाएगा, प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा। तो यहां से देखो ए स्क्वायर, यहां पे देखो यहां पे वन ऐसे लिखा नहीं है, लेकिन ये है वन ए बी और वन ए बी, ठीक है, तो नंबर वन लिखने की जरूरत नहीं है। तो minus one a b minus one a b, sign same same है तो ऐड होगा minus two a b plus b square. तो इस प्रकार से आपने देखा कि ए minus b का जो whole square होगा वो होगा a square minus two a b plus b square, ठीक है। तो ये फार्मूला प्रूव हो गया, आप इसको राइट डाउन कर लीजिए, ठीक है। तो थैंक यू क्लास।
हैं गुरु जी आज बहुत जल्दी thank you बोल दिया।